बिकरू गांव में आठ पुलिसकर्मियों की हत्या के आरोपी गैंग के सरगना विकास दुबे, जिसने 9 जुलाई को उज्जैन के महाकाल मंदिर के बाहर सरेंडर किया था और कल यानी 10 जुलाई को यूपी ले जाते वक्त हादसे में कार पलट जाने के बाद जब विकास दुबे पुलिसकर्मियों से हथियार छीनकर भागने लगा और उन पर गोलियां चलाने लगा, तब जवाबी फायर में लगी गोली से विकास दुबे की मौत हो गई। पोस्टमार्टम के बाद विकास दुबे की बॉडी को परिजनों को सौंपा गया, लेकिन विकास दुबे की पत्नी ने उसका शव लेने से इनकार कर दिया था। तभी विकास दुबे के बहनोई वहां पहुंचे और उसका शव लेकर गए। इसके बाद शवदाह गृह में विकास दुबे की पत्नी अपने बेटे के साथ पहुंची और जब वहां मीडिया ने उनसे सवाल किया कि क्या विकास दुबे का एनकाउंटर सही हुआ, जिस पर पहले तो विकास की पत्नी ने चिल्ला चिल्ला कर कहा कि सही हुआ, जो गलत करता है उसके साथ ऐसा ही होता है। लेकिन इसके बाद जब मीडिया कर्मी विकास दुबे की पत्नी से सवाल पूछने लगे तो अपना आपा खो बैठी विकास दुबे की पत्नी ने मीडिया कर्मियों को गंदी गंदी गालियां दी। विकास दुबे की पत्नी का ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें वो मीडिया कर्मियों को अभद्र भाषा कहती हुई नजर आ रही हैं। साथ ही ये भी कह रही हैं कि अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं हथियार उठा लूँगी। आपको बता दें कि विकास दुबे यूपी का कुख्यात गैंगस्टर था, जिसने कई काले कारनामों को अंजाम दिया और इसमें उसकी पत्नी रीचा दुबे उसका साथ देती थी। रिपोर्ट के मुताबिक विकास दुबे के घर में लगे सीसीटीवी कैमरे को पत्नी निशा दुबे अपने मोबाइल फ़ोन से ऑपरेट करती थी। साथ ही समय समय पर होने वाली पुलिस की कार्रवाई की सूचना भी वो विकास दुबे को देती रहती थी। और अब अपने पति की मौत के बाद जहां वो अपना आपा खो बैठी है, पहले उसने अपने पति की शव को लेने से इनकार कर दिया, फिर बाद में शवदाह गृह पहुंची और पहले मीडिया कर्मियों को हामी भरी कि जो हुआ सही हुआ, लेकिन बाद में अन्य सवालों पर वो मीडिया कर्मियों पर ही भड़कती नजर आई। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.